सिलाई सीखो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकेन को दबाना ना भूले ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्प हेलो फ्रेंट सिलाई सीखो से मैं सरीता शर्मा आज हम बनाएंगे टेबल मेट आप इसे टेबल मेट की तरहें भी यू होम डेकोरेशन के लिए इसे योज़ कर सकते हैं तो यह दहें इसके लिए हमने साफ कलर की उनली है यह फ्रेम कोई भी लकडी का काट बोर्ड पूरांब उसे यूज कर सकते हैं जरूरी नहीं को यह warming बनाना पड़े सरफ आप को इस ए फ्रेम बनानी पड़ेगी और श और यहां पर कॉर्णर पर मैंने एक किल यहां लगाई है और यहां पर लगाई कॉर्णर पर आपने एक किल लगानी है बीच में आपने सेंटर में एक किल लगाकर इस तरीके से आपने यह फ्रेम बनाना आप प्लेन पर भी यही डिजाइन बना कर आप फ्रेम बना सकते हैं य यहां पर राहे दागे कम दांगे और यहां पर यहां से लेंगे और एक लगा दे के माड़ सुन निए पर लगाएंगे दो और यहां पर यह तू थ। 4 5 5, 6, 7, 8, 9, और यह 10, तो यह देखिए 10 बार हमने किया, आप हम इसके बाद यहाँ पर ले कर जाएंगे, आप अपनी उनके हिसाब से आप इसे कम जादा कर सकते हैं, फिर ऐसे ही, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, इसी तरीके से करते हुए हम इसे बहाँ तक कम्प्लीट कर लेंगे, यह देखिए, यह हमने यहाँ पर कम्प्लीट किया, अब वहाँ से उस कॉर्णर से धागा हम इस साइड ले कर आएंगे, यह देखिए ऐसे, यहाँ से लेते हुए, और इसको हम लेफ साइड भूमा देंगे, और यह देखिए इस तरीके से करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और यह 10, फिर वापिस इस में लेकर आएंगे, दूसरे में, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, ऐसे करते हुए, इसे हम यहाँ पर लेकर आएंगे, यह देखिए फैंट्स, यहाँ पर यह हमारी रोग कम्प्लीट हो गई है, अब हमने इस धागे को यहाँ से लेकर और इस वाले कॉर्णर पर लाना है, यहाँ पर हमने अभी नहीं लपेटा, तो अब इसको हमने यहाँ पर करना है, ऐसे ही 10 बार यह देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10 इसके बाद हम इस नेक्स में, यह देखिए ऐसे, ऐसे करते हो, इसे भी हम कम्प्लीट कर लेंगे, यह देखिए फ्रेंड्स, इसे हमने कम्प्लीट कर लिया, यहाँ पर हम नौट लगा देंगे, 4 फोल्ड में हम धागा लेंगे, और एक पिन लेंगे, आप इसमें हैर पिन भी यूज कर सकते हैं, यहाँ पर हम एक नौट लगा देंगे, और यहां पर fold side जो है वो हम इस तरीके से रखेगे यह देखे अब हम इसे stitch करेंगे stitch करने के इसे हम इस तरीके से ऐसे उल्टा कर देंगे उल्टा करने के बाद यह देखे यहां यह joint हमारा यहां पर यह joint है यह देखे जो भी joint आएगा यह देखे यहां पर joint है तो इनको हम stitch करेंगे तो यह देखे यहां से हम लेंगे यहां पर यह हमारा पहला joint है इसको इस तरीके से ऐसे लेंगे यह देखे और इसके बीच में ऐसे यह देखिए इसको हमने यहां से लिया और अब हम जो है इसको यहां से लेंगे यह देखिए इसके बीच में से इसको टाइट कर देंगे फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे यह देखिए ऐसे यहां से अब इसको यहां से लेंगे और इसके बीच में से लेंगे और इसको टाइट करेंगे फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे यह देखिए यहां से लेंगे यहां पर इसके बीच में लेंगे और यहां से निकालेंगे अब इसके अंदर यह देखिए ऐसे फिर इसमें यह देखिए यह सभी लेने है यह इस तरीके से यह देखिए अब यहां से लेंगे यहे देखिए और इसके धागे के बीच में से निकालेंगे ताकि हमारी यहां पर नौट लग जाए area से इसको हम टाइट कर देंगे यह देखे ऐसे फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे यह देखे यहां पर आपको यह क्रॉस दिखाई देगा यह इस तरीके से ऐसे लेंगे इसको यहां से बीच में से लेंगे कि यहां पर हमारा क्रॉस हो गया अब इसके बीच में से यहां से लेंगे यह ऐसे करते हो इसे हम पूरा कंप्लीट करेंगे राइट साइड से आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यह देखिए अब हम इसे स्टिच कैसे करना यह देखिए यहां पर आपको इस तरीके से क्रॉस यह स्टार दिखाई देगा इस तरीके से बनावा अब हमने इसको स्टिच करना इसको स्टिच करने के लिए क्या करेंगे देखिए यहां से इसको लेंगे यह ऐसे और इसके बीच में से निका यहां से लेंगेए यह ढ़ 노력र करें तैट करें तिर इस सब्गिए आपको यहां से लेंगे इसके बीच में से इसको यहांपर टाइट करेंगे यहां से लेंगे और सभी लेयर एक साथ लेएं यह बैर मिला से और यहां पर इसको टाइट करेंगे, यह देखें, राइट साइड से आपको कुछ इस तरीके से क्रॉस दिखाए देगा, यह देखें, यह ऐसे करते हो, इसे हम पूरा कम्प्लीट कर लेंगे, पर आपको मैं रिपीट करकर दिखा रही हूँ, यहाँ बीच में, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह देखें, मैं आपको बीच में आपको फिर्स से कला गया तो यह देखिए मैं आपको फिर्स से रिपीट कर नियुक्त कर कर दिखाते हूं, व्हूँदमूनूड से करला wildlife नोट 푹श बनाना है, क्रॉस बनाना है करेंगे यहां से ऐसे लेंगे तागे को मैंने आगे किया और इसको खीच देंगे यहां से लेंगे यहां से और इसके यहां से निकालेंगे तागे के बीच में से लेंगे और इसको टाइट करेंगे यह देखिए यह आपको क्रॉस दिखाई देगा यहाँ से इसको ऐसे लेंगे यह देखिए ऐसे फिर इसको यहाँ से लेना हमने और इसके बीच में यह देखिए राइट साइड से आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यह देखिए फ्रैंस टेबल मेट हमारा बनकर रेडी हो गया इसका डिजाइन आपको स्टार में दिखाई देगा यह देखिए अब हम इसे निकालेंगे इसको हम अपनी साइड खीचेंगे यह लूज हो जाएगा और इसे हम इस तरीके से निकाल देंगे फिर अपनी साइड खीचेंगे इसको और इसको निकाल देंगे यह देखिए ऐसे यह लूज होता जाएगा और इसको हम निकाल देंगे यह आज निकाल कर इसे हम complete कर ले ये ये दिकर इसे हमने frame निकाल लिया है जहां पर हमारे ये single द्दागे ये गया ये इन द्दागों को हम कट कर लेंगे ये इससे के बराबर लेकर आएंगे और इसे हम कट कर देंगे सिर्फ आपने इनी धागों को कट करना है जो आपके सिंगल दागे है इसे इसे कट कर लें साइड में से हमने कटिंग कर लिया और अगर आपको में वीडियो पसंद आये तो लाइक सब्सक्राइब और शियर करना ना भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवात